कि हलो प्रेंड्स आज हम बनाएंगे तैही चिकन जी हां तो आई हम इसे बनाना सुर करते हैं इससे पहले आप में चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दिजेगा प्लीज तो आई हम इसे बनाना सुर करते हैं इसके लिए मैं आप एक जी अब हमें कुकर लेंगे उसमें सब्सक्राइब डालेंगे आप चाहते हैं पर डिफाइन भी डाल सकते हैं और अच्छे से हमें चिकन को फ्राइब करना है ऐसे चलाते हुए हमें इसे लगधार पांस से साथ मिल्ट तक प्राइब करना है हमें इसे मीडियों फ्लेम पे फ्राइ करना है हाई यलो फ्लेम पे नहीं अब इसमें हम थोड़े सी कलर आने के लिए हल्दी पाउडर डाल रहे हैं अब चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं मैंने यापे बस कलर आने के लिए हल्दी पाउडर डाल रहे हैं इसे हमें इसे पां तो पारिकटोरी दही लिखी अब इसे अच्छे से मिला देते हैं कि दही डानने के बाद हम इसे 5 मिनदे तक मीडियम पर पकाएंगे ऐसे चलाते हमें ताकि यह नीचे से चिपके नहीं यह अच्छे से पक चुका है और हम इसे बर्तन में निकाल लेते हैं अब हम थाले में निकाल लेते हैं चिकेन को साइड में और इसे ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं और उसका जो पानी बच्चा था उसे हम रख लेते हैं अब हम सेम को कर ले रहे हैं उसमें सर्चो ते को जीरा धन्य बेच अना इंद और वर मिर्च टाल दे रहे हां, तो अर यहाँ पे यहाँ पर हमें तेंटिश पते डाल ले रहे हैं अब आपा इसमें डालेंगे प्याज हमें ही धोड़ी से प्याज डाल नहीं इसके बाद अद्रक लासन और भिल जाल भाड़ाज हमें चार्चमस यांपे पेस्ट डाल रहे हैं हमें इसे पहली नहीं डालना है निते इसका स्वात चला जाएगा चल जाएगा तो अब हम थोड़ी सी प्याज बचा के रखी थी अब मैं उसे डाल ले अब इसे हम लगतार चलाते हुए फूंगे मीडियम फ्लेम पे में हाई फ्लेम पे अपी नहीं भूंग लाएं नहीं तो प्याज चल जाएंगे यह अच्छे से पख जाए पेस्ट भी अच्छे से पर चाहिए डाल लेते हैं गरम मसाले और चिकिन मसाले भी माली, हल्ली पाौडर, नाल माज़गि पाौडर जिम्शे भीज राण मसाल वह डाल आक में तो ौशा जह हमाल लेते हैं मसाले ही यह डाले पर चला इसी जलातों चलाते भूंगे अब मैं आपके दो ट्माटर काटके रुखे थी अब हम इसे डाल के दो एक्सी ज़नाटर तक हम तक पहुँ लेती हों दिखिन गर शुगा है अब हम जूब चिकन को प्राइकर ंचा़ रखी थी उसे डाल रहे हो इसे भी डालके हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसाले को पैट लेते हैं ताकि यह मसाले चारो तरफ अच्छे से मिल लें यह देखिए मसाले चारो तरफ अच्छे से मिल चुके हैं और प्याज भी कल-कल का कर चुका है मैं इसे डाख के 5-7 मियाद तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे अच्छा यह पख चुका है इसका कलर आ चुका है अब मैं जो पाणी साइब में रखी थे इसे डाल में रहेंगे क्रेवे के लिए इसे डाल के हम अच्छे से मिला देते हैं कि कितना अच्छा कलर आ गया है अब इस रेसिपी कोई पर घर पर जरू ट्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज तो अब हम डालेंगे जो पाली बचाके रखी तो डाल ले रहेंगे अच् अब स्क्राइब कर सकते हैं अब इसे ढखाल लगा के दो सेटी होने तक पखाएंगे अधिए जिकन तयार हो गया अब मेरी रेस्पी प्रस्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइप और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज तो फिर ही थे अगली वीडियो क के साथ तब तक के लिए आप मेरी देजिकन के साथ उंज्वाइब कीजिए और मेरी चैनल को प्लीज जाते जाते सब्सक्राइब भी करतेशिएगा प्लीज प्लीज झाल